ओम शांति। आज 5 अक्टूबर 2021 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज बाबा हम बच्चों को भक्ति का फल भगवान से मिलना, उसकी क्या विधि है, कौन मिल सकता है, ये बाबा ने विस्तार से समझाया। बाबा ने कहा, तुम बच्चे ही मुझे द्वापर से बुलाते आए हो, भक्ति करते आए हो। अब मैं आपको भक्ति का फल देने के लिए आया हूँ। भक्ति का फल है ज्ञान। जब आपको ज्ञान मिल जाता है तो सदगति हो जाती है और आप नई दुनिया में राज्य करते हो। बाप की याद से ही आत्मा पतित से पावन बनती है। सिवाय याद के आत्मा पावन नहीं बन सकती। अब पावन बनकर घर चलना है, उसकी तैयारी करनी है। दुख में हमेशा पारलौकिक बाप को याद करते हैं, बुलाते आए हैं, हे पतित पावन आओ। बाबा आकर याद दिलाते, मैंने तुम्हें स्वर्ग का मालिक बनाया था, तुम ही देवी देवता थे, चौरासी जन्म लेते तुम नीचे आ गए, अब तुम फिर से बाबा के बने हो। कितनी खुशी होनी चाहिए कि अब हम पारलौकिक बाप के बन गए। वो पारलौकिक बाप हमें कांटों से फूल बनाते हैं, इसलिए उनको बबुलनाथ कहते हैं। ऐसे मोस्ट बिलव्ड बाबा को कितना याद करना चाहिए, जो आकर रात को दिन बनाते हैं, कांटों को फूल बनाते हैं। वो कितना मीठा, कितना प्यारा है। प्यारे से प्यारी चीज़ को याद किया जाता है। बाबा को बहुत प्यार से याद करना है। स्वीट, स्वीटर, स्वीटेस्ट कहते हैं। आत्मा पारलौकिक बाप को ही कहती है बाबा। आत्म अभिमानी बनते हैं तो बाबा की याद स्वतः ही रहती है। पारलौकिक बाप का वर्षा 21 जन्मों के लिए मिलता है। आप ही द्रौपदियां हो, अर्जुन हो, इसी समय तुम बच्चों ने पुकारा। आप ही इस समय आकर के सत्य गीता ज्ञान प्राप्त करते हो तो अर्जुन भी हो, पार्वतियां भी हो। अमरनाथ बाबा अमर कथा सुना रहे हैं। वही भागीरथ बनते हैं। भागीरथ ब्रह्मा को कहा जाता, जिनके द्वारा शिव बाबा ने ज्ञान दिया। कहते भागीरथ ने गंगा लाई। कौन सी गंगा लाई ये समझने की बात है। वही आकर ज्ञान वर्षा बरसाते हैं, जिससे आत्मा पतित से पावन बन जाती है। बाबा और कोई तकलीफ नहीं देते। बाबा कहते तुम बहुत बड़े आदमी बनते हो, इस पढ़ाई को पढ़कर तो अच्छी रीति पढ़ना है और पढ़ाना है। सतयुग में तो फर्नीचर भी अच्छा होता है। यहाँ पर आप आए हो दैवी गुणों को धारण कर फिर से देवता बनने के लिए।
बहुत सुंदर बात वरदान में बाबा समझा रहे हैं कि बाबा साथ है, इस स्मृति से आप समर्थ आत्मा बन जाते हो, शक्तिशाली आत्मा बन जाते हो, डबल फोर्स से कार्य होता है। जब बाप दादा साथ है, ये स्मृति रहती है तो कार्य भी सफल होते हैं, सहज होते हैं। आप आत्माएं भी पावरफुल बन जाती हो, सहज योगी बन जाते हो। तो ये याद रहे, बाप दादा सदा मेरे साथ है। जो महारथी हैं वो माया के वश हो नहीं सकते। सच्चा महारथी माया को दूर से ही पहचानता है। आज चलते फिरते याद रहे, पारलौकिक बाप स्वयं मेरे साथ है, बाप दादा मेरा साथी है, मैं सहज योगी हूँ, सहज योगी हूँ। अब सुनते हैं मुरली विस्तार से। बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे, आत्मा और शरीर जो पतित और काले बन गए, बाप की याद से इन्हें पावन बनाओ, क्योंकि अब पावन दुनिया में चलना है। आत्मा और शरीर जो पतित और काले बन गए, बाप की याद से इन्हें पावन बनाओ, क्योंकि अब पावन दुनिया में चलना है। क्वेश्चन है, भगवान किन बच्चों को मिलता है? बाबा ने कौन सा हिसाब बताया है? भगवान किन बच्चों को मिलता है? जिन्होंने शुरू से भक्ति की है उन्हें ही भगवान मिलता है। बाबा ने यह हिसाब बताया, सबसे पहले तुम भक्ति करते हो, इसलिए तुम्हें ही पहले पहले भगवान द्वारा ज्ञान मिलता है, जिससे फिर तुम नई दुनिया में राज्य करते हो। बाबा कहते, तुमने आधा कल्प मुझे याद किया, अब मैं आया हूँ तुम्हें भक्ति का फल देने के लिए। द्वापर कलयुग आधा कल्प तक याद किया, अब मैं आया हूँ भक्ति का फल देने। गीत है, मरना तेरी गली में, जीना तेरी गली में। ओम शांति। बच्चों ने गीत सुना, जब कोई मरते हैं तो बाबा के पास जन्म लेते हैं। जानते हो हम आत्माएं हैं, वह हो गई शरीर की बात। एक शरीर छोड़ फिर दूसरे बाप के पास जाते। तुमने कितने साकारी बाप किए, असल में हो निराकारी बाप के बच्चे। तुम आत्मा परम पिता परमात्मा के बच्चे हो, रहने वाले भी वहाँ के हो, जिसको निर्वाण धाम, शांति धाम कहा जाता है।
बाप भी वहाँ रहते हैं। यहाँ तुम आकर लौकिक बाप के बच्चे बनते हो, फिर उस बाप को भूल जाते हो। सतयुग में तुम सुखी बन जाते हो तो उस पारलौकिक बाप को भूल जाते हो। जब सुखी बन जाते हो तो पारलौकिक बाप को भूल जाते हो। सुख में उस बाप का सिमरण नहीं करते हो, दुख में याद करते हो और आत्मा याद करती है। जब लौकिक बाप को याद करती है तो बुद्धि शरीर की तरफ रहती है। अब उस बाबा को याद करेंगे, कहेंगे ओ बाबा, हैं दोनों ही बाबा, शिव बाबा और लौकिक बाबा। एक है शरीर के पिता शिव बाबा, आत्माओं के पिता। उस बाबा को याद करेंगे तो कहेंगे ओ बाबा, है दोनों बाबा। राइट अक्षर बाप है, वो भी फादर, ये भी फादर। आत्मा रूहानी बाप को याद करती है तो बुद्धि कहाँ चली जाती है? जब रूहानी बाप को याद करती है तो बुद्धि कहाँ चली जाती? ये बाबा बैठ बच्चों को समझाते। अब तुम जानते हो बाबा आया हुआ है, हमें अपना बनाया है। बाबा स्वयं आया है, उसने हमें अपना बनाया। बाबा कहते पहले पहले हमने तुम्हें स्वर्ग में भेजा, तुम बहुत साहूकार थे, फिर चौरासी जन्म ले ड्रामा प्लान अनुसार अब तुम दुखी हो गए हो। ड्रामा अनुसार ये पुरानी दुनिया खत्म होनी है। तुम्हारी आत्मा और शरीर रूपी वस्त्र सतो प्रधान थे, फिर गोल्डन एज से आत्मा सिल्वर एज में आई तो शरीर भी सिल्वर में आ गया, फिर कॉपर एज में आए। अब तुम आत्मा बिल्कुल पतित बन गई तो शरीर भी पतित है। वैसे चौदह कैरेट का सोना कोई पसंद नहीं करते, काला पड़ जाता है। तुम भी अब काले आयरनिस्ट बन गए। अब आत्मा और शरीर जो ऐसे काले बन गए तो फिर पवित्र कैसे बने? आत्मा पवित्र बने तो शरीर भी पवित्र मिले, वो कैसे होगा? आत्मा पावन बने तो शरीर भी पावन मिले, वो कैसे होगा? क्या गंगा स्नान करने से? नहीं। पुकारते हैं हे पतित पावन आओ, ये आत्मा कहती है तो बुद्धि पारलौकिक बाप की तरफ चली जाती है। जब कहते हैं पतित पावन आओ तो बुद्धि पारलौकिक बाप की तरफ चली जाती। हे बाबा, देखो बाबा अक्षर कितना मीठा है, भारत में ही बाबा बाबा कहते हैं। अब तुम आत्म अभिमानी बन बाबा के बने हो। बाबा कहते मैंने तुम्हें स्वर्ग में भेजा था, नया शरीर धारण किया था, अब तुम क्या बन गए? ये बातें हमेशा अंदर रहनी चाहिए, बाबा को ही याद करना चाहिए। याद सब करते हैं, हे बाबा।
हम आत्माएं पतित बन गई, अब आओ आकर पावन बनाओ। ड्रामा में ये भी पार्ट है, तभी बुलाते हैं। ड्रामा प्लान अनुसार आएंगे भी तब जब पुरानी दुनिया से नई बनती है, तो ज़रूर संगम पर आएंगे। तुम बच्चों को निश्चय है, बिलव्ड मोस्ट बाबा है, अति मीठा अति प्यारा एक बाबा है। कहते हैं स्वीट स्वीटर स्वीटेस्ट। अब स्वीट कौन है? लौकिक संबंध में पहले फादर है जो जन्म देते हैं, फिर है टीचर। टीचर से पढ़कर तुम मर्तबा पाते हो। Knowledge is source of income कहा जाता। ज्ञान है नॉलेज, योग है याद। तो बेहद का किसी को पता नहीं। चित्रों में क्लियर दिखाया, ब्रह्मा द्वारा स्थापना शिव बाबा कराते हैं। श्री कृष्ण कैसे राजयोग सिखाएगा? राजयोग सिखाते हैं सतयुग के लिए, तो ज़रूर संगम पर बाबा ने सिखाया। सतयुग की स्थापना करने वाला है बाबा, ब्रह्मा द्वारा कराते हैं। करण करावनहार है। वो लोग तो त्रिमूर्ति ब्रह्मा कह देते, परंतु ऊंच से ऊंच शिव है ना, वो साकार है, वो निराकार है। सृष्टि भी यही है, इस सृष्टि का ही चक्र फिरता है, रिपीट होता रहता है। सूक्ष्म वतन की सृष्टि का चक्र नहीं गाया जाता, वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी रिपीट होती है। गाते हैं सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग। बीच में जरूर संगम युग चाहिए, नहीं तो कलयुग को सतयुग कौन बनाए? नरकवासियों को स्वर्गवासी बनाने बाप संगम पर आते हैं। नरकवासियों को स्वर्गवासी बनाने के लिए बाबा संगम पर आते। जितना पुरानी दुनिया उतना दुख जास्ती। आत्मा जितना तमो प्रधान बनती जाती उतना ही दुखी होती जाती है। आत्मा जब तमो प्रधान बनती है तो दुखी होती जाती। देवताएं हैं सतो प्रधान, ये तो highest authority God fatherly government है। साथ में धर्मराज भी हैं। बाबा कहते तुम शिवालय में रहने वाले थे और अब हैं वैशाल्य। तुम पावन थे, अब पतित बने हो। कहते हो हम तो पापी हैं। आत्मा कहती है मुझ निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं। कोई भी देवता के मंदिर में जाएंगे उनके आगे ऐसे कहेंगे, कहेंगे, कहना चाहिए बाप के आगे, उसको छोड़ ब्रदर्स को लगते हैं। वह देवताएं ब्रदर्स ठहरे ना, ब्रदर से तो कुछ मिलना नहीं है। भाइयों की पूजा करते करते नीचे गिरते आए। अब तुम बच्चे जानते हो बाबा आया हुआ है, उससे हमें वर्षा मिलता है। बाकी मनुष्य तो बाप को जानते ही नहीं, सर्वव्यापी कह देते हैं। कोई फिर कहते अखंड ज्योति तत्व है, कोई कहते नाम रूप से न्यारा है। अरे तुम कहते हो अखंड ज्योति स्वरूप है, फिर नाम रूप से न्यारा कैसे कहते हो? बाप को न जानने के कारण पतित बन गए, तमो प्रधान भी बनना ही है। फिर जब बाबा आए तब सबको पावन बनाए। आत्माएं निराकारी दुनिया में सब बाबा के साथ रहती हैं, फिर यहाँ कर सतो रजो तमो का पार्ट बजाती हैं। आत्मा ही बाप को याद करती है। बाप आते भी हैं, कहते ब्रह्मा तन का आधार लेता हूँ। ये है भाग्यशाली रथ, ब्रह्मा बाबा का रथ, भाग्यशाली रथ। बिगर आत्मा रथ थोड़े होता है। कहते हैं भागीरथ ने गंगा लाई। अब ये बात तो हो नहीं सकती, परंतु कुछ भी समझते नहीं कि हम कहते क्या हैं। अब तुम बच्चों को समझाया, यह ज्ञान वर्षा, इससे क्या होता है? पतित से पावन बनते हैं। ये ज्ञान वर्षा है, इस वर्षा से पतित से पावन बनते। गंगा यमुना तो सतयुग में भी होती है। कहते कृष्ण यमुना के कंठे पर खेल पाल करते हैं, ऐसी कोई बातें है नहीं। वो तो सतयुग का प्रिंस है, उसकी बहुत संभाल से पालना होती है, क्योंकि फूल है ना, फूल कितने अच्छे सुंदर होते हैं। फूल से सब आकर खुशबू लेते हैं, कांटे से थोड़ा ही खुशबू लेंगे। अब तो है कांटों की दुनिया। जंगल को बाबा आकर गार्डन ऑफ फ्लावर बनाते हैं। जंगल को शिव बाबा आकर फूलों का बगीचा बनाते, इसलिए उनका नाम बबुलनाथ रखा है। कांटों से फूल बनाते हैं, इसलिए महिमा गाते हैं कांटों को फूल बनाने वाला बाबा। तुम बच्चों को बाबा के साथ कितना लव होना चाहिए, तुम बच्चों का बाबा के साथ कितना लव होना चाहिए। अब तुम जानते हो हम बेहद के बाप के बने हैं, तुम्हारा संबंध उनसे भी है तो लौकिक से भी है। पारलौकिक बाप को याद करने से तुम पावन बनते हो। आत्मा जानती वो हमारा लौकिक बाप, ये पारलौकिक बाप है। भक्ति मार्ग में आत्मा जानती है वो हमारा लौकिक बाप और ये है गॉड फादर। अविनाशी बाप को याद करते हैं। वह बाप कब आकर हेवन स्थापन करते किसी को पता नहीं है। बाप आते हैं पतितों को पावन बनाने, तो जरूर संगम पर ही आएंगे। बाबा कर दिन बनाते हैं तो बच्चों का भी बाबा के साथ कितना लव होना चाहिए। बाबा आकर रात को दिन बनाते बाबा के साथ कितना लव होना चाहिए। बाबा हमें विश्व का मालिक बनाते, मोस्ट बिलव्ड बाबा हैं, उनसे ज़्यादा प्यारी वस्तु कोई हो ना सके। आधा कल्प से याद करते आए, बाबा आकर हमारे दुख हरो। अब बाबा आए हैं, समझाते हैं बच्चे तुम्हें गृहस्थ व्यवहार में रहना ही है, यहाँ बाबा के पास कहाँ तक बैठे रहेंगे, साथ में तो परमधाम में ही रह सकते हैं, यहाँ तो नहीं रह सकते। यहाँ तो नॉलेज पढ़ने की है, नॉलेज पढ़ने वाले थोड़े होते हैं, पढ़ाई करने वाले थोड़े होते हैं। लाउड स्पीकर पर कभी पढ़ाई होती है क्या? टीचर सवाल कैसे पूछेंगे, लाउड स्पीकर पर रिस्पॉन्ड कैसे दे सकेंगे? इसलिए थोड़े थोड़े स्टूडेंट को पढ़ाते हैं। कॉलेज तो बहुत होते हैं, फिर सबके इम्तहान होते हैं, रिज़ल्ट निकलती है। यहाँ तो एक बाप ही पढ़ाते, ये भी समझाना चाहिए। दो बाप हैं, लौकिक और पारलौकिक। दो पिता हैं, लौकिक और पारलौकिक। दुख में सिमरन उस पारलौकिक बाप को करते हैं। अब वो आया हुआ है। महाभारत लड़ाई भी सामने खड़ी है। वो समझते हैं महाभारत लड़ाई में श्री कृष्ण आया, ये तो हो ना सके। बेचारे मूंझे हुए हैं, फिर भी श्री कृष्ण श्री कृष्ण करते रहते हैं। अब मोस्ट बिलव्ड शिव बाबा भी हैं तो श्री कृष्ण जी भी हैं, परंतु वो है निराकार, वो है साकार। निराकार बाप सब आत्माओं का बाप है, है दोनों मोस्ट बिलव्ड। श्री कृष्ण भी विश्व का मालिक है ना। अब तुम जज कर सकते हो जास्ती प्यारा कौन। एक तरफ श्री कृष्ण जी, एक तरफ निराकार परमात्मा, दोनों में से ज़्यादा प्यारा कौन? शिव बाबा ही ऐसा लायक बनाते हैं। श्री कृष्ण क्या करते हैं? बाप ही तो उनको ऐसा बनाते हैं, तो गायन भी जास्ती उस बाप का होना चाहिए। बाबा ने समझाया, तुम सब पार्वतियां हो, ये शिव अमरनाथ तुम्हें कथा सुना रहे हैं। तुम ही सब अर्जुन हो, तुम ही सब द्रौपदियां हो। इस विशेष दुनिया को रावण राज कहा जाता, वो है वाइसलेस वर्ल्ड। वहाँ विकार की बात ही नहीं। निराकार बाप विकारी दुनिया रचेंगे क्या? विकार में ही दुख है। सन्यासियों का है ही हठ योग, निर्वृत्ति मार्ग। कर्म संन्यास कभी होता ही नहीं। वह तब हो जब आत्मा शरीर से निकल जाए। गर्भ जेल में फिर कर्मों का हिसाब शुरू हो जाता। बाकी कर्म संन्यास कहना रॉन्ग है। हठ योग आदि बहुत सीखते हैं, गुफाओं में जाकर बैठते हैं, आग से भी चले जाते, रिद्धि सिद्धि भी बहुत है, जादूगरी से बहुत चीज़ें भी निकालते। भगवान को जादूगर, रत्नागर, सौदागर कहते हैं। भगवान को जादूगर, रत्नागर, सौदागर कहते हैं, लेकिन उनसे कोई भी गति सदगति किसी को नहीं मिल सकती। हठ योग से किसी को भी रिद्धि सिद्धि गति सदगति नहीं मिल सकती। वो तो एक ही सच्चा सतगुरु है जो आकर गति सदगति करते हैं। बाबा सच्चा सतगुरु है जो आकर गति सदगति करते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार। आज की मुरली की मुख्य बातें। कांटों से फूल बनाने वाला मोस्ट बिलव्ड एक बाप है, उसे बहुत बहुत प्यार से याद करना है। बाबा बहुत मीठा बहुत प्यारा है, उसे प्यार से याद करना है। खुशबूदार पावन फूल बन सबको सुख देना है। ये नॉलेज सोर्स ऑफ इनकम है, ये पढ़ाई आय का साधन है। 21 जन्म के लिए तुम बहुत बड़े आदमी बनते हो, इसलिए इसे अच्छी रीति पढ़ना और पढ़ाना है, आत्म अभिमानी बनना है। अच्छी रीति पढ़ना और पढ़ाना है, आत्म अभिमानी बनना है। बहुत सुंदर स्पेशल वरदान, बाप दादा को अपना साथी समझकर डबल फोर्स से कार्य करने वाले सहज योगी भव। बाप दादा को अपना साथी समझकर डबल फोर्स से कार्य करने वाले सहज योगी भव। कोई भी कार्य करते बाप दादा को अपना साथी बना लो तो डबल फोर्स से कार्य होगा और स्मृति भी बहुत सहज रहेगी, क्योंकि जो सदा साथ रहता है उसकी याद स्वतः बनी रहती है। तो ऐसे साथी रहने से वह बुद्धि द्वारा निरंतर सत्य का संग करने से सहज योगी बन जाएंगे। साथी रहने से वह बुद्धि द्वारा निरंतर सत्य का संग करने से सहज योगी बन जाएंगे। और पावरफुल संग होने के कारण हर कर्तव्य में आपका डबल फोर्स रहेगा, जिससे हर कार्य में सफलता की अनुभूति रहेगी। स्लोगन है, महारथी वह है जो कभी भी माया के प्रभाव में परवश ना हो। महारथी वो जो कभी भी माया के प्रभाव में परवश न हो। आज हम अभ्यास करेंगे, बाप दादा मेरा साथी है, मैं सहज योगी हूँ।
ओम शांति। आज की अव्यक्त मुरली जरूर सुने, उसके लिए ऊपर दिए गए बॉक्स को टच करें।